आज आप सीखेंगे हिंदी के स्वर और व्यंजन को English में लिखना। हिंदी के किस अक्षर के लिए अंग्रेज़ी में कौन सा अक्षर आता है वो आप सीखेंगे। तो हम शुरू करेंगे यहाँ से। सबसे पहले हम लेते हैं स्वर, यानी कि वॉवल्स को English में कैसे लिखा जाता है। तो ये है अ। अ को English में ए लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? ए। और ये है आ, और यहाँ पे आ की मात्रा दी गई है। तो आ को ए भी लिखा जाता है और डबल ए भी लिखा जाता है। जहाँ पे जिसकी ज़रूरत होती है वहाँ पे वो Alphabet लिखा जाएगा, यानी ए या फिर डबल ए। फिर आगे देखेंगे हम ई, यानी कि छोटी ई। छोटी ई को लिखा जाएगा आई। क्या लिखा जाएगा? आई। फिर है बड़ी ई। बड़ी ई के लिए डबल ई आएगी। क्या आएगी? डबल ई। फिर है ऊ, यानी कि छोटा ऊ। छोटे ऊ के लिए यू, छोटे ऊ के लिए आएगा यू। फिर बड़ा ऊ, बड़े ऊ के लिए डबल ओ, बड़ा है तो डबल ओ, ऊ यानी डबल ओ, डबल ओ। फिर है री। री के लिए आर आई, री के लिए आर आई। ये है ए, ए के लिए आएगा ई, ए के लिए ई। फिर है आई, आई के लिए ए आई, आई, आई। फिर है ओ, ओ के लिए ओ, ओ के लिए ओ। फिर है औ, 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 औ के लिए ए यू बोल रहे हैं, वैसे ये क्लियर हो रहा है, ए यू औ। फिर है अंग या फिर चंद्र बिंदु, अनु, अनुनासिक या अनुस्वार दोनों के लिए ए एन और ए एम, ए एन और ए एम, जिसकी भी ज़रूरत होगी वहाँ पे वो आएगा। फिर है अह, अह के लिए ए एच ए और A H B, A H A और ए एच बी, लेकिन अधिकतर यूज़ जो है ए एच का, ए एच का किया जाता है, ए एच का। यहाँ पे हमारे स्वर कंप्लीट होते हैं। फिर आगे हम देखेंगे व्यंजन। व्यंजन को हम English में कैसे लिखेंगे। यह है व्यंजन। क, क के लिए आएगा के, क के लिए आएगा के। अब यहाँ पे ये जो क है ना, इसके नीचे लगा हुआ हलंत, यानी कि ये जो क है वो क्या है, आधा है, आधा है। ये सारे के सारे जो व्यंजन हैं वो आधे हैं, ठीक है। जो ये व्यंजन है आधा है, अगर हम इसको पूरा करते हैं तो साथ में क्या लगता है, अ, तब जाके ये कंप्लीट होते हैं, यानी पूर्ण होते हैं, पूरे होते हैं। ये हलंत हट जाता है, ये हलंत नहीं आता, तब जाके ये पूरा क बनता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से जैसे ये क यहाँ पे बताया मैंने, के आएगा, के आएगा और इसके साथ अ, अ जुड़ेगा ना, तो अ का क्या आता है, ए। तो इस तरह से ये पूरा बनता। तो क के लिए आएगा के। फिर है ख, ख के लिए आएगा के एच, के एच। ख, ख जब बोल रहे हैं तो क और ह, क और ह हमारे मुंह से निकल रहे हैं, दोनों का ही साउंड आ रहा है, तो क के लिए के और ह के लिए एच, तो इन दोनों को मिला के बन गया के एच यानी कि ख। फिर है ग, ग के लिए आ रहा है जी, ग के लिए क्या आ रहा है? जी, जी। और घ के लिए, घ के लिए घ, घ, तो ग और ह दोनों को मिला के ही घ साउंड आ रहा है, घ। तो ग के लिए, ग के लिए जी और ह के लिए एच, तो जी एच, घ, जी एच, घ। फिर है यहाँ पे है अंग, य और ण और न, इन चारों के लिए ही एन आएगा। क्या आएगा? एन, सेम ही आएगा। अब आगे हम देखेंगे च, च के लिए सी एच, च के लिए आता है सी एच। फिर आएगा छ, छ, छ जब बोल रहे हैं च और ह दोनों की ही आवाज़ आ रही है, दोनों ही निकल रहे हैं शब्द हमारे मुंह से, तो च के लिए सी एच और ह के लिए एच, तो क्या बना? छ। फिर है ज, ज के लिए जे, ज के लिए जे। फिर है झ, झ जब बोल रहे हैं तो ज और ह दोनों का साउंड आ रहा है, तो जे एच, झ जब बोल रहे हैं ना तो ज और ह दोनों का साउंड निकल रहा है, दोनों की ही आवाज़ें निकल रही है, तो फिर बनता है झ, झ, इस तरह से। तो ज के लिए क्या आता है? जे, और ह के लिए क्या आता है? एच, जे एच यानी झ, यहाँ पे जे एच यानी कि झ। यहाँ पे य के लिए एन, देखा, य के लिए एन आएगा। फिर है ट, ट के लिए क्या आएगा? टी, ठ, ठ, ट और ह, ट और ह दोनों का साउंड आ रहा है, तो टी एच, ठ। फिर है ड, ड के लिए है डी, ड के लिए है डी। फिर ढ, ढ के लिए है डी और एच, क्योंकि ड का भी साउंड आ रहा है और ह का भी साउंड आ रहा है, यानी ह यानी एच, तो इन दोनों का साउंड आ रहा है, तो बन गया डी एच, ढ, ये एन आ जाएगा इसके लिए, ण के लिए। फिर है त, त के लिए टी, थ, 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 ये थ, इस तरह से त और ह दोनों का साउंड आ रहा है, तो टी और एच, टी यानी टी यानी कि त और एच यानी कि ह, तो टी एच थ। द के लिए डी, ध, ध, ध के लिए डी एच, ध के लिए डी एच।
एन के लिए, न के लिए एन है। फिर आगे देखेंगे हम प, प के लिए पी और फ, फ के लिए एफ भी है और पी एच भी है, एफ भी है और पी एच दोनों ही है। फिर है ब, ब के लिए बी, भ के लिए बी एच, म के लिए एम, य के लिए वाई, आर के लिए र के लिए आर, र के लिए आर, ल, ल के लिए एल, व के लिए वी भी आता है और डब्लू भी आता है, श और ये व श दोनों के लिए ही एस एच, दोनों के लिए ही एस एच, दोनों के लिए ही एस एच। फिर है स, इस स के लिए एस, स के लिए एस। फिर है ह, ह के लिए एच। फिर है क्ष, क्ष ये जो क्ष है ये क और श से मिलके बनता है, तो के के लिए ये क के लिए के और इसके लिए श के लिए एस एच, तो के एस एच, के एस एच यानी क्ष। फिर है त्र, त्र जो होता है त्र, त्र किससे मिलके बनता है? त और र, त्र, इन दोनों से मिलके बना त्र, तो त के लिए टी और र के लिए आर, त्र। फिर है श्र, श्र ये श्र है ना, ये श और र से मिलकर बनता है, तो इस श के लिए एस एच और र के लिए आर, श्र। फिर ज्ञ, ज्ञ जी वाई, ज्ञ, ज्ञ बन गया जी और वाई, ग और य यानी ज्ञ, ज्ञ, तो ग के लिए जी, य वाई, य के लिए वाई, य। अब यहाँ तक हम देख चुके हैं कि स्वर यानी वोवल्स को English में कैसे लिखेंगे और व्यंजन यानी कि कॉन्सोनेंट्स को English में कैसे लिखेंगे। अब इसके आगे हम देखेंगे ये जो व्यंजन है, व्यंजन के साथ इन स्वर को लगाएंगे, उसके बाद English में कैसे लिखेंगे वो सीखेंगे। जैसे कि ये है क, क के लिए क्या आता है के या फिर के ए, जिसकी ज़रूरत होगी के की ज़रूरत होगी तो के और के ए की ज़रूरत होगी तो उस समय हम के ए लगाएंगे। उसी प्रकार से का, का के लिए जैसे कि हमने आ यानी आ स्वर के लिए क्या सीखा था ऊपर कि ए या फिर डबल ए लगाते हैं, ए या फिर डबल ए लगाएंगे। तो इस प्रकार से जैसे यहाँ है क, क के लिए तो आया के, ठीक है, क के लिए क्या आया के, और आ की मात्रा, आ की मात्रा के लिए या तो ए, या तो ए लगाएंगे या फिर डबल ए, या फिर डबल ए। इस प्रकार से जिसकी ज़रूरत होगी वहाँ पे वो हम लगाएंगे। अब यहाँ पे है की, की के साथ क्या है छोटी ई की मात्रा, ये है छोटी ई की मात्रा, तो जो क है उसके लिए है के, क के लिए है के और आई है यहाँ पे छोटी ई, तो बन गया की। इसी प्रकार से बड़ी ई लगी है, क पे बड़ी ई यानी की, तो बड़ी ई के लिए डबल ई आता है और क के लिए के आ गया। फिर है कु यानी छोटा ऊ, तो छोटे ऊ की मात्रा के लिए यू और क के लिए के। इसी प्रकार से आ, कु यानी नीचे लगी है बड़े ऊ की मात्रा, तो इसके लिए डबल ओ और क के लिए के। क्री, क्री तो री के लिए हमने ऊपर देखा था कि आर आई लगता है, तो क के लिए यहाँ पे के है। और इसी प्रकार से के ऊपर लगी है ए की मात्रा, तो ई आएगा इसके लिए। इसी प्रकार से यानी के ई के, तो इसी प्रकार से कई, कई यानी ये आई की मात्रा है, आई की मात्रा के लिए ए आई, क्या लगता है ए आई, और क के लिए के, तो के ए आई कई। फिर है को, को यानी ओ की मात्रा के लिए लगेगा ओ, और के के लिए है, के है क के लिए, तो बन गया को यानी के ओ को, तो को को हम लिखेंगे के ओ को। इसी प्रकार से कौ, क्या है कौ, औ के लिए ए यू और यहाँ पे के है क के लिए, तो कौ के ए यू कौ। अगर हम ख लिखते, ख होता ना तो आ, वो लिखना होता है यहाँ पे ये खऊ, तो खऊ के लिए, ख के लिए तो के एच और औ की मात्रा ए यू, खऊ, इस प्रकार से बन जाएगा। इसी प्रकार से अनुस्वार और अनुनासिक लग जाएगी क के ऊपर, चंद्र बिंदु और बिंदु, तो के ए एन और के ए एम, ऊपर देखा था हमने ए एन या ए एम लगेगा इस प्रकार से। कह के ए एच, अह के लिए ए एच, तो के ए एच कह, इस प्रकार से। जब आप इतना सीख लेते हैं कि स्वर को English में कैसे लिखते हैं और व्यंजन को English में कैसे लिखते हैं, फिर मात्रा के रूप में इनका प्रयोग किस प्रकार से करते हैं, तो आप किसी का भी हिंदी नाम है उसको English में लिख पाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए एजुकेशनल वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।